I Pankaj Kwatra welcomes you in my YouTube channel. और आज वाले इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूं Shorthand से संबंधित कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो आप सभी को जानना बहुत जरूरी है। आज मैं बताऊंगा आपको Shorthand के कॉन्ट्रैक्शन सेक्शन नंबर 3 से रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशन। आपने प्रैक्टिस की होगी सेक्शन नंबर 3 की, लेकिन जब भी हम प्रैक्टिस करते हैं तो हम नॉर्मल प्रैक्टिस सभी लोग करते हैं, लेकिन कुछ अलग से प्रैक्टिस की जाए तो अलग से प्रैक्टिस आप कहेंगे कैसे की जाए, तो प्रैक्टिस करते समय हम आउटलाइन तो बनाकर प्रैक्टिस करते ही हैं, फिर उसकी डिक्टेशन लिखते हैं, डिक्टेशन आउटलाइन, लेकिन एक चीज हम मिस कर देते हैं वो है कि हम उसके मीनिंग्स नहीं देखते। जो शब्द हमें नए सीखने को मिल रहे हैं तो क्या हम उनके मीनिंग्स जानते हैं? कुछ वर्ड्स ऐसे होंगे, कुछ कॉन्ट्रैक्शंस ऐसे होंगे जिनके मीनिंग्स आपको पता होंगे, लेकिन कुछ तो ऐसे होंगे जिनके बारे में आपको बिल्कुल भी नहीं पता होगा। कुछ के बारे में थोड़ा अनुमान होगा लेकिन एग्जैक्ट मीनिंग नहीं पता होगा। तो वो एग्जैक्ट मीनिंग पता करने भी जरूरी है, क्योंकि आप stenographer बनने जा रहे हैं तो आपको आगे चलकर लेटर लिखने होंगे, रिपोर्ट्स लिखनी होंगी, कुछ भी डिक्टेशन होगी तो उसको ठीक से ट्रांसक्राइब नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमें उनके मीनिंग नहीं पता, हम एग्जैक्ट वर्ड नहीं लिख पाते, थोड़ा सा मिस्टेक हो जाती है, बॉस की डांट मिलेगी और या फिर इंटरव्यू में हम सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। तो कुछ नया करके देखें, कुछ नए तरीके से प्रैक्टिस करें, मीन्स उसके मीनिंग भी तो पता करें। आपको ये किसी ने नहीं बताया होगा कि आप इसके मीनिंग्स भी देखें, प्रैक्टिस करते करते साथ साथ मीनिंग भी आने चाहिए। तो आज वाले इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा contraction, special contraction section number 3 के वर्ड मीनिंग्स, और इसमें से कुछ मीनिंग जो आपने अनुमान लगाए होंगे, हो सकता है आपका अनुमान सही हो, कुछ हो, नए मीनिंग आपको पता लग जाएंगे। तो इस तरह से हम प्रैक्टिस करें। अक्सर स्टूडेंट पूछते हैं कुछ नया टिप्स दो, मेहनत करनी है, हार्ड वर्क, ये तो सभी बताते हैं, लेकिन किस तरह से, तो आज वाले वीडियो से आपको ये एक नया तरीका पता लगेगा। आपने मीनिंग देखने है और फिर अगले वीडियो में आपको इसकी डिक्टेशन भी आपने जरूर लिखनी है। अक्सर स्टूडेंट्स ये कहते हैं सर हम देख देख कर, इंग्लिश को देख देख कर तो आउटलाइन बना लेते हैं, लेकिन जब फ्लो से लिखते हैं तो वर्ड्स आउटलाइन भूल जाते हैं। तो वो भी जरूरी है, क्योंकि stenographer का मतलब है कि स्पीड से लिखना, और स्पीड से लिखना आना चाहिए। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको डिक्टेशन, इस वीडियो में आपको मीनिंग बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, हार्ड वर्क इसी को कहते हैं। तो शुरू करते हैं आज के contraction section number 3 words meaning.
Ready for the meanings of special contraction section number 3. The first contraction is enthusiastic. The meaning is उत्साही, उत्साहयुक्त, उत्साहशील, सरगर्म भी कह सकते हैं, जेलस। अगर आप इंग्लिश में इसका मीनिंग देखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं तो जेलस, एंथुजियास्टिक। Next enthusiasm.
सेम है जोश या उत्साह जिसे हमने कहा, उमंग, पैशन भी कह सकते हैं। तो इस तरह से अगर हम मीनिंग याद करेंगे तो हमारे को एक तो कंट्रैक्शन याद हो जाएंगे, दूसरा मीनिंग पता लग जाएंगे और ट्रांसक्रिप्शन बहुत अच्छी होगी। नेक्स्ट है इनकॉर्पोरेटेड। इनकॉर्पोरेटेड का मीनिंग होता है निगमित, सम्मिलित, संयुक्त, समाविष्ट। आपने ये मीनिंग नोट करने हैं, वीडियो को पॉज कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं और सारे मीनिंग आप नोट कर सकते हैं। और इसी को हम इनकॉर्पोरेटेड को यूनिफाइड भी कहा जा सकता है, ज्वाइंट कहकर भी आप समझ सकते हैं, और कंसोलिडेटेड भी इसी का मीनिंग है। नेक्स्ट इंडिपेंडेंस, ये आपको पता होगा, इंडिपेंडेंस मीन्स स्वतंत्र, स्वाधीन, निर्दलीय। हो सकता है आपको कोई मीनिंग पता हो कोई ना, आत्मनिर्भर भी कहा जा सकता है इंडिपेंडेंस। तो इस तरह से हमने प्रैक्टिस करनी है एक नए तरीके से और पूरा अपने जोश से एंथुजियास्ट आपने रखना है। नेक्स्ट है इंडिपेंडेंट। इंडिपेंडेंट का मीनिंग होता है आज़ाद या स्वावलंबी जिसे कहते हैं, आप उसे फ्री या सेल्फ सफिशिएंट भी कह सकते हैं। तो आपके जो है स्पेशल कॉन्ट्रैक्शन एकदम पक्के हो जाएंगे और आपको कभी भूलेंगे नहीं, और मीनिंग भी, आपकी इंग्लिश भी इंप्रूव हो रही है। सबसे बड़ी बात है इंग्लिश भी आप इंप्रूव करेंगे, आपकी लैंग्वेज पर पकड़ मजबूत हो रही है। नेक्स्ट है इंडिपेंडेंटली, यानी स्वतंत्र रूप से, स्वावलंबन से, तो आपको मीनिंग आने ही चाहिए। नेक्स्ट है इंडिस्पेंसेबल। इंडिस्पेंसेबल कुछ मिलते जुलते शब्द होते हैं और हम उसमें अक्सर धोखा खा जाते हैं। तो इंडिस्पेंसेबल का मतलब होता है जरूरी, अनिवार्य कह सकते हैं आप, अपरिहार्य भी कह सकते हैं, एसेंशियल या इनएविटेबल जिसे कहा जाता है। तो आपने इस तरह से स्टडी पहले नहीं की होगी, आज आप कर रहे हैं इस वीडियो के द्वारा। नेक्स्ट इंडिस्पेंसेबली, सेम वही शब्द है, थोड़ा सा चेंज है, अपरिहार्य रूप से या लाजमी तौर पर, यानी जरूरी ही। आपको कोई एक मीनिंग अपने माइंड में याद रखना है। नेक्स्ट है इंडिविजुअल। इंडिविजुअल आसान है, इंडिविजुअल होता है अलग अलग, व्यक्तिगत भी कह सकते हैं या विशिष्ट भी कहा जा सकता है, पर्सनल भी कह सकते हो। तो आपको मीनिंग एक बार वीडियो देखें, दो बार देखें और नोट कर लें और आपको ये सब धीरे धीरे याद हो जाएंगे, क्योंकि ये वर्ड बार बार यूज होते रहते हैं।
नेक्स्ट, इंडिविजुअली, सेम उसी तरह का दूसरा शब्द, इंडिविजुअली व्यक्तिशः या अलग अलग, डिस्टिंक्टिवली, आप इस तरह से भी याद कर सकते हैं, जो भी आपको मीनिंग याद आ जाए, इजीली याद हो जाए। नेक्स्ट है इनफॉर्म, बहुत आसान वर्ड है, फिर भी आपको मीनिंग पता है। इनफॉर्म होता है सूचना देना, ये बताना, शिकायत करना, डी नोट कह सकते हैं इसको। नेक्स्ट है इनफॉर्म्ड, उसी इनफॉर्म की सेकंड फॉर्म है इनफॉर्म्ड, पास्ट में सूचित किया, हिंटेड कह सकते हो आप उसे, अवेयर जिसे कहते हैं, informed. Next informer, informer means होता है सूचनादाता, आप उसको मुखबिर या भेदिया भी कहकर समझ सकते हैं। इंटेलिजेंसर या टेल टेल, तो आपको बहुत सारे कुछ नए शब्द सीखने को मिलेंगे। इस तरह से आप स्टडी करेंगे, आप स्वयं भी कुछ शब्दों के मीनिंग ढूंढ सकते हैं और आपका काम आसान कर दिया, आपको ढूंढे हुए ही वर्ड मिल रहे हैं, कॉन्ट्रैक्शन और उनके मीनिंग, बहुत ही नया तरीका। इंटरेस्ट, इंटरेस्ट आपको पता ही होगा, इंटरेस्ट होता है रुचि, दिलचस्पी कह सकते हो, हिस्सा, और इंटरेस्ट का एक मीनिंग होता है सूद या ब्याज भी कह सकते हैं। महत्व भी इसी का ही मीनिंग है, बेनिफिट, प्रॉफिट भी कहा जा सकता है। तो कितने सारे मीनिंग आपको, एक इंटरेस्ट हो सकता है आपको कोई एक मीनिंग पता हो और अब आपके सामने बहुत सारे मीनिंग हो गए। इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट को निवेश कहते हैं, फायदा भी कह सकते हैं, पूंजी निवेश या इनपुट। इस तरह से माइंड में क्लियर करते चले जाएं और आपको कॉन्ट्रैक्शन, स्पेशल कॉन्ट्रैक्शन भी याद हो जाएंगे और आपकी भाषा पर, लैंग्वेज पर पकड़ भी अच्छी हो जाएगी। नेग्लेक्ट, उपेक्षा करना, अनादर, लापरवाह भी कह सकते हैं और ध्यान ना देना, नेग्लेक्ट। कितने सारे मीनिंग आपके सामने। नेक्स्ट नेग्लेक्टेड, नेग्लेक्ट का ही पास्ट टेंस में नेग्लेक्टेड हो जाता है, उपेक्षित, इग्नोर्ड, अनवैल्यूड भी कहा जा सकता है। ठीक है, अब चलते हैं नेग्लिजेंस। नेग्लिजेंस का अर्थ होता है लापरवाही, ढिलाई, असावधानी, केयरलेसनेस भी जिसे आप कह सकते हैं। नेक्स्ट नेवर, नेवर आसान है, आपको पता होगा। नेवर मीन्स नहीं, कभी नहीं, जरा भी नहीं, कदापि नहीं। तो ये आपके माइंड में कौन सा मीनिंग आया होगा मुझे नहीं पता, लेकिन आपको मैंने बहुत सारे मीनिंग बता दिए और आपने इसी तरह से पढ़ाई करनी है। नवंबर आसान है, लेकिन मीनिंग अगर आपसे कोई पूछे तो आप क्या कहेंगे? साल का 11वां महीना नवंबर। Next sensible. Sensible का मीनिंग क्या होता है? जागरूक, समझदार, बुद्धिमान, विजिलेंट, क्लेवर। ठीक, तो सेंसिबल आपको पता लग गया। अब चलते हैं नेक्स्ट, सेंसिबिलिटी अगर कहा जाए तो सेंसिबिलिटी का मतलब होता है संवेदनशीलता या भावुकता, अनुभूति, डिसेंसी भी कह सकते हैं। तो इस तरह से वर्ड के जो हर वर्ड के अलग अलग मीनिंग होते हैं। कॉन्ट्रैक्शन है फिर भी आपने उसको नए तरीके से स्टडी करनी है और नया तरीका के कुछ नए टिप्स अक्सर स्टूडेंट पूछते हैं, तो ये नए टिप्स आपके सामने। सेंसिबली अगर वर्ड आता है सेंसिबली, तो समझदारी से, चतुरता से, अकलमंदी से, चेतना से, सेंसिबली का मीनिंग। अब चलते हैं नेक्स्ट, इलेक्ट्रिक। इलेक्ट्रिक सबको पता होगा, लेकिन अगर मीनिंग पूछा जाए तो आप हो सकता है ना बता पाएँ। इलेक्ट्रिक होता है बिजली, विद्युत, पावर भी कह सकते हैं। तो कई सारे मीनिंग आपको पता लग गए। अगर इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रिकल का मीनिंग है विद्युतीय या बिजली का। हर वर्ड के अलग अलग आपको मीनिंग बताए जा रहे हैं। इलेक्ट्रिसिटी, अगर इलेक्ट्रिसिटी आएगा, वैसे तो आसान है, लेकिन आपको पता होना चाहिए विद्युत, बिजली, लाइटनिंग, एनर्जी भी कहा जा सकता है, इलेक्ट्रिसिटी, पावर। नेक्स्ट है रिकवरेबल। रिकवरेबल कॉन्ट्रैक्शन हम लिखते हैं तो उसका मीनिंग है स्वस्थ होने वाला या वापस पाने वाला। रिकवरेबल, कोई चीज हमें रिकवर वापस पा जाती है, मिल जाती है। नेक्स्ट है इरिकवरेबल। इरिकवरेबल का मीनिंग अप्रतिलभ्य। ठीक है, इस तरह बहुत सारे मीनिंग आपके सामने हैं। रिफॉर्म, रिफॉर्म का हो सकता है आपको कोई मीनिंग पता हो, दोष हटाना, सुधारना, इंप्रूवमेंट भी कह सकते हो, मेंड भी कह सकते हो। रिफॉर्म के बहुत सारे मीनिंग। नेक्स्ट है रिफॉर्म्ड, उसी का पास्ट टेंस, सुधरा हुआ, फिर से बनाया हुआ, रीबिल्ड भी कह सकते हो आप, न्यू मेड, रिफॉर्म्ड, उसको फिर से नया बना दिया। नेक्स्ट है रिफॉर्मर। रिफॉर्मर मीन्स सुधारक, समाज सुधारक आपने नाम सुना होगा। इसी तरह रेगुलर, रेगुलर आसान है, रेगुलर के कई सारे मीनिंग हो सकते हैं, जैसे नियमित रेगुलर है, सामान्य भी कह सकते हो, प्रचलित रेगुलर है, जनरल, यूजुअल, इस तरह से हम इसका कई सारे मीनिंग्स हैं और यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है इरेगुलर। अब रेगुलर नियमित हो गया तो इरेगुलर अनियमित या अस्थाई, टेम्पोरेरी भी कहा जा सकता है। तो बहुत ही अच्छी स्टडी, आप कभी नहीं भूलेंगे इस तरह की स्टडी आपने, और मैं उम्मीद करूंगा कि आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करेंगे, आपके कमेंट का मुझे इंतजार रहता है। रेलिंक्विश, रेलिंक्विश होता है त्यागना। हो सकता है कुछ शब्दों के मीनिंग आपको पता हो, कुछ ना पता हो। रेलिंक्विश छोड़ना, अलग करना, गिव अप। और कुछ मीनिंग पहली बार आपने वीडियो देखा, आपको मीनिंग नहीं याद हुए, आप इसको अपनी नोटबुक में नोट कर लें या वीडियो दोबारा भी देख सकते हैं। ऑनलाइन क्लास का ये बेनिफिट होता है कि आपको 24/7 आप जब भी फ्री हो एक बार वीडियो देख लें। वीडियो देखने से आपको और रिवीजन हो जाएगी, पक्का हो जाएगा। कभी भी आप खुद भी देखें, अपने फ्रेंड्स को शेयर भी कर सकते हैं लिंक। तो चलते हैं नेक्स्ट, रेलिंक्विश्ड, सिर्फ रेलिंक्विश का ही पास्ट टेंस, त्याग दिया, छोड़ दिया। ओके, नेक्स्ट है रिप्रेजेंट। रिप्रेजेंट आपने कई बार सुना होगा। अब रिप्रेजेंट होता है प्रस्तुत करना, दर्शाना, डिस्क्राइब, डिपिक्ट भी कह सकते हैं उसको। तो बहुत सारे मीनिंग आज आपकी लैंग्वेज इंप्रूव हो रही है, पकड़ बन रही है। रिप्रेजेंटेड, रिप्रेजेंटेड क्या होता है? वर्णित किया या प्रतिनिधित्व किया, रिप्रेजेंट का ही पास्ट टेंस हो गया। नेक्स्ट है रिप्रेजेंटेशन। रिप्रेजेंटेशन का मतलब है चित्रण, प्रतिनिधित्व, नरेशन, प्रतिरूप, इमेज भी कह सकते हैं। कितने सारे मीनिंग आपको पता लग गए। अब चलते हैं नेक्स्ट 39 रिप्रेजेंटेटिव। अब यहाँ थोड़ा सा मीनिंग चेंज हो जाता है, उसी तरह के शब्द है, लेकिन रिप्रेजेंटेटिव होता है प्रतिनिधि या प्रतिरूप, जिसे आप प्रॉक्सी भी कह सकते हैं, मीटिंग वगैरह के चैप्टर में आपने सुना होगा, एजेंट भी कह सकते हैं। नेक्स्ट है 40, वर्ड मीनिंग 40, रेस्पॉन्सिबल। रेस्पॉन्सिबल जिम्मेदार, पूर्ण जवाबदेह, उत्तरदायित्व, लायबल कह सकते हैं उसको। अब चलते हैं नेक्स्ट, रिस्पॉन्सिबिलिटी, सेम उसी तरह का मीनिंग है, जिम्मेदारी, जवाबदारी, उत्तरदायित्व, आंसरेबिलिटी। रिस्पॉन्सिबिलिटी को हम आंसरेबिलिटी भी कह सकते हैं। आपको किसी भी तरह से मीनिंग याद रखना है। इरेस्पॉन्सिबल उसका ही विपरीत हो गया, रेस्पॉन्सिबल का विपरीत।
गैर जिम्मेदार, केयरलेस कह सकते हो आप, लापरवाह, अपोजिट हो गया रेस्पॉन्सिबल का इररेस्पॉन्सिबल। नेक्स्ट है इररेस्पॉन्सिबिलिटी। इररेस्पॉन्सिबिलिटी होता है गैर जिम्मेदारी, नेग्लिजेंस जिसे हम कहते हैं। चलते हैं नेक्स्ट, ऑर्गेनाइज। ऑर्गेनाइज आपने सुना होगा और अगर आपसे मीनिंग पूछा जाए तो हो सकता है आप उतना एक्सप्लेन ना कर पाएँ, तो मैं बताता हूँ। ऑर्गेनाइज होता है योजना बनाना, सुव्यवस्थित करना, आयोजित करना या मैनेज भी कह सकते हैं, ऑर्गेनाइज या मैनेज करना। नेक्स्ट है ऑर्गेनाइज्ड, सेकेंड फॉर्म है पास्ट टेंस, एकीकृत कह सकते हो आप, सुनियोजित ऑर्गेनाइज्ड हो गया, व्यवस्थित भी कह सकते हैं, संगठित भी कह सकते हो। तो इस तरह बहुत सारे आज के इस वीडियो में आपने बहुत सारे मीनिंग देख लिए और समय आपको निकालना ही पड़ेगा पढ़ाई के लिए, कम से कम 15-20 मिनट, आधा घंटा आप निकालेंगे। तो इस तरह के मीनिंग आपको कुछ नहीं करना, आपको मीनिंग बने बनाए आपको ये वीडियो में मिल रहे हैं, आपने सर्च नहीं करने हैं। नेक्स्ट है ऑर्गेनाइजर। ऑर्गेनाइजर होता है आयोजक, जिसे हम प्रबंधक कह सकते हैं, व्यवस्थापक कह सकते हैं, आप संगठक भी कह सकते हो। तो वीडियो आपको पसंद आ रहा होगा और आपने आपसे यही है कि आप इस वीडियो के लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फ्रेंड्स में, ताकि आपको बेनिफिट मिला आप दूसरों को भी दे सकें। नेक्स्ट है ऑर्गेनाइजेशन। ऑर्गेनाइजेशन संगठन, सिंपल मीनिंग है, आपको पता होगा। आप इसको संस्था भी कहकर समझ सकते हैं, कंपनी, इंस्टीट्यूट, यूनियन, ऑर्गेनाइजेशन की बहुत सारे मीनिंग हो गए अब आपके सामने। तो ये थे आज के contraction, special contraction section number 3 के मीनिंग। तो आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, शेयर ज़रूर करेंगे, लाइक करेंगे। चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और नेक्स्ट जो है आपको इसी कॉन्ट्रैक्शन सेक्शन 3 की डिक्टेशन भी आने वाली है, तो इंतज़ार करें नेक्स्ट वीडियो का। तब तक के लिए बाय।